अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज के इस न्यू लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा average scoring marks average scoring subject के बारे में फॉर सी एस एस के एग्ज़ाम के लिए। तो लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था high scoring subject के बारे में, तो ठीक है, तो आज बताऊंगा average scoring subject for C S S. तो चलते हैं, आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं जी। तो सबसे पहले economics economics two hundred marks का एक सब्जेक्ट है, ठीक है। तो स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड चाहिए इस सब्जेक्ट के लिए। अगर आपने बैचलर बी एस और एम एस या एम एम फिल आपने <coughs> किया हो तो स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड हो तो आपका, तो आप इसको इजीली चूज़ कर सकते हैं। Consistent score one one twenty से वन थर्टी के दरमियान। ये ये टू हंड्रेड मार्क्स का जो सब्जेक्ट है, ठीक है, ये आपको इजीली वन ट्वेंटी से वन थर्टी तक आपके नंबर अगेन कर सकते हैं इस सब्जेक्ट के। एवरेज स्कोरिंग सब्जेक्ट है ये भी, ठीक है जी। कंप्यूटर साइंस, जिन लोगों ने बैचलर किया हो, बी एस सी एस किया हो, बी एस I T किया हो या बी एस एस सी किया हो, तो स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड होना चाहिए उनके लिए, ठीक है। बेटर फॉर रिसेंट ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट, ये जो रिसेंट ग्रेजुएट है और पोस्ट ग्रेजुएट के लिए बेहतर है। Low scoring before two thousand fifteen, जी दो हज़ार पंद्रह से पहले ये लो स्कोरिंग सब्जेक्ट था, but after two thousand fifteen it is average scoring subject. जो दो हज़ार पंद्रह के बाद जो आपका एवरेज स्कोरिंग सब्जेक्ट के में आ गया था, ठीक है। ये भी आपको वन ट्वेंटी से वन थर्टी के दरमियान नंबर दे देता है। Political science can be optional without background, ये बिल्कुल बात ठीक है, आप पॉलिटिकल साइंस को ऑप्शनल के बगैर चूज़ कर सकते हैं। वोकेशनल क्रैमिंग सब्जेक्ट है जी, जो रटा लो जो लोग रटा लगा लेते हैं अच्छे तरीके से, उनके लिए ये सबसे बेस्ट सब्जेक्ट है। Time need for preparation thirty से फोर्टी फाइव डे, पैंतीस से चालीस दिन के दरमियान आपका पॉलिटिकल साइंस एक कंप्लीट सब्जेक्ट आपका प्रिपेयर हो जाएगा। कांस्टेंट स्कोरिंग जी, इसका जो कांस्टेंट स्कोरिंग चलता आ रहा है वो वन ट्वेंटी से वन थर्टी के दरमियान है, ठीक है। वन ट्वेंटी से वन थर्टी के, के दरमियान इसका जो एवरेज स्कोरिंग मार्क्स चलता आ रहा है। एवरेज स्कोरिंग सब्जेक्ट, ये एवरेज स्कोरिंग सब्जेक्ट है। पॉलिटिकल साइंस ओवरलैपिंग विद, जी मैंने पहले लेक्चर दूसरे लेक्चर में भी आपको बताया था कि पॉलिटिकल साइंस है ये आठ सब्जेक्ट के ऊपर ओवरलैप करता है। तो सबसे पहले public administration thirty percent, governance and public policy twenty percent, U S A history ten percent, constitutional law hundred percent, gender study ten percent, philosophy forty percent, sociology ten percent, anthropology ten percent. उसके बाद पाकिस्तान अफेयर पंद्रह से फिफ्टीन से ट्वेंटी परसेंट और ऐसे सम टाइम टॉपिक जी। एग्जामिनर कभी कभार इसी सब्जेक्ट में से आपको एक आधा टॉपिक दे देता है ऐसे के बारे में।
जी international relation I R can be optional without background, जी इसको आप विदाउट बैकग्राउंड चूज़ कर सकते हैं। कॉन्सेप्शनल सब्जेक्ट, जी I R थोड़ा सा कॉन्सेप्शनल सब्जेक्ट है, इसमें एनालिसिस करना होता है, ठीक है, एनालिटिक करना होता है, जबकि जो पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट है उसमें आपको रट्टा लगाना पड़ता है, मतलब जो रट्टे लगाने वाले हैं उनके लिए बेस्ट है। ओवरलैपिंग विद अदर, जी ये सब्जेक्ट भी आ, मैंने पहले सेकंड लेक्चर में बताया था कि ये सब्जेक्ट भी ओवरलैप करता है। जी देखिए सबसे पहले European history twenty five percent, ठीक है, उसके उसके बाद U S A history thirty five percent, international law forty से फिफ्टी परसेंट, उसके बाद करंट अफेयर हंड्रेड परसेंट, उसके बाद Pakistan affair ten percent, essay one और टू टॉपिक। जी एसे जी एग्जामिनर कभी कभार इसी सब्जेक्ट में से आपको एक से या दो टॉपिक एसे के सब पेपर में भी दे देता है। स्टैटिक नीड स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड, ठीक है, इसके लिए आपका जो बैकग्राउंड है वो स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद स्टेबल स्कोरिंग आ रहा है, उसके बाद ये टाइम कंज्यूमिंग, ये इसमें जो प्रिपरेशन के लिए टाइम बहुत ज़्यादा लगता है और ये टाइम कंज्यूमिंग सब्जेक्ट है, और, और इसके साथ साथ ये आपका सब्जेक्ट average scoring subject भी है। Chemistry need background, need strong background, जी अगर आपने बी एस केमिस्ट्री किया हो, एम एस सी की हो या एम फिल किया हो तो आप इस सब्जेक्ट को चूज़ कर सकते हैं अगर आपका स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड हो केमिस्ट्री के ऊपर। तो जी केमिस्ट्री टू हंड्रेड मार्क्स का सब्जेक्ट है, ठीक है जी, इसकी जो स्कोरिंग है वो वन थर्टी से वन फोर्टी के दरमियान है, ठीक है। उसके बाद ये सब्जेक्ट भी टाइम कंज्यूमिंग सब्जेक्ट है और ये average scoring subject भी है। इंटरनेशनल रिलेशन, जी ये उसका दोबारा फिर से आ गया। तो geology need strong background of geography, geophysics और जियोलॉजी लॉजी। जी जियोलॉजी के लिए आपको जियोलॉजी के लिए आपको जो जियो फिजिक्स के बारे में और जियोलॉजी के बारे में स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड होना चाहिए, ठीक है। स्कोरिंग सब्जेक्ट ये सेवेंटी, जी ये सब्जेक्ट आपका जो सेवेंटी तक आपको मार्क्स दे देता है। उसके बाद ये सब्जेक्ट भी जो आपका टाइम कंज्यूमिंग है, ठीक है, ओवरलैप करता है विद जियोग्राफी के साथ, ट्वेंटी परसेंट ये सब्जेक्ट ओवरलैप करता है। Average scoring subject, ठीक है, ये सब्जेक्ट भी आपका average scoring subject है। गवर्नेंस एंड पब्लिक पॉलिसी, जी ये न्यू सब्जेक्ट है, ठीक है। उसके बाद ये कॉन्सेप्शनल स्टडी रिक्वायर है, इस सब्जेक्ट में आपकी थोड़ी सी जो कॉन्सेप्शनल स्टडी है वो रिक्वायर्ड होगी। Can be optional without background, जी इस सब्जेक्ट को आप इजीली बैकग्राउंड के बिना चूज़ कर सकते हैं। स्कोरिंग इसका सिक्सटी से सेवेंटी के दरमियान है। टाइम रिक्वायर्ड ट्वेल्व से थर्टीन डेज, जी बारह से तेरह दिन में आप इस सब्जेक्ट को इजीली प्रीपेयर कर सकते हैं। ओवरलैपिंग, जी ये सब्जेक्ट दो सब्जेक्ट के ऊपर ओवरलैप करता है, पॉलिटिकल साइंस ट्वेंटी परसेंट और Islamic affair chapter number one.
ये टाउन प्लानिंग एंड मैनेजमेंट, जी ये भी न्यू सब्जेक्ट है। जैसे पिछला सब्जेक्ट था गवर्नेंस एंड पब्लिक पॉलिसी, और इसी तरह टाउन प्लानिंग एंड मैनेजमेंट भी न्यू सब्जेक्ट है और ये भी कॉन्सेप्चुअल स्टडी रिक्वायर्ड है। और इसके साथ background needed either civil engineer और टाउन प्लानिंग। जी अगर आपने सिविल इंजीनियरिंग की हो, बी एस या बी एस सी की हो, तो आपके लिए ये सब्जेक्ट इजी रहेगा। स्कोरिंग इसकी अभी तक सिक्सटी है, ठीक है, average scoring marks है। और उसके बाद इसका टाइम रिक्वायर सेवन से eight day with background with background आपका ये सात से आठ दिन में प्रिपेयर हो जाएगा सब्जेक्ट, क्योंकि इसका थोड़ा सा सिलेबस भी कम है। ओवरलैपिंग, जी ये भी दो सब्जेक्ट के ऊपर ओवरलैप करता है। पाकिस्तान अफेयर के ऊपर ये करता है टेन परसेंट और इस्लामिक अफेयर के ऊपर ये करता है चैप्टर नंबर वन। Ji Islamic history, Islamic history without background possible, जी इसको आप बैकग्राउंड के बिना चूज़ कर सकते हैं। Average scoring subject है ये भी। उसके बाद टाइम रिक्वायर्ड प्रॉपर, जी ये आपका जो प्रॉपर टाइम है उस रिक्वायर करता है। उसके बाद ये ओवरलैपिंग करता है अरबी के ऊपर थर्टी परसेंट, क्योंकि आपने कुछ आयात वगैरह याद करनी होती हैं और कुछ हदीसें याद करनी होती है, उनको आपने अरबिक में लिखना होता है, तो जो अरबिक के ऊपर थर्टी परसेंट आपका ओवरलैप करता है। जी European history, the European history का लेंथी सिलेबस है, ठीक है। और उसके बाद ये स्कोरिंग एवरेज भी है और ये लो स्कोरिंग सब्जेक्ट भी हो सकता है कभी कभार, ठीक है। Time require without I R, अगर आपने I R choose किया चूज़ नहीं किया तो आपके चालीस से पचास पैंतालीस दिन लगेंगे इस सब्जेक्ट को प्रीपेयर करने के लिए। अगर आपने I R choose किया है तो फिर आपके तीस से चालीस दिन लगेंगे विद I R. Overlapping, जी ये सब्जेक्ट I R के ऊपर ओवरलैप करता है ट्वेंटी से thirty percent. Urdu literature, ji Urdu literature background with characteristic, मसलन आपकी जो करैक्टरिस्टिक वो बैकग्राउंड में होनी चाहिए, राइटिंग अच्छी होनी चाहिए, राइटिंग स्पीड अच्छी होनी चाहिए, वोकेबलरी अच्छी होनी चाहिए उर्दू की। और उसके बाद इंटरेस्ट इन पोइट्री, आपका शेर व शायरी में इंटरेस्ट होना चाहिए। Average scoring seventy percent, जी ये इसकी एवरेज स्कोरिंग चल रही है सेवेंटी परसेंट। सिलेबस लेंथ ही, जी इसका सिलेबस लेंथ ही होता है, ठीक है। और ये सिलेबस वगैरह आपने लिखा होगा नीचे देखते हैं। हिस्ट्री के ऊपर ये फिफ्टी परसेंट है, लिटरेचर के ऊपर ये भी फिफ्टी परसेंट है, और पोइट के ऊपर ये ट्वेंटी फाइव परसेंट है, और अफसाना के ऊपर भी ये ट्वेंटी फाइव परसेंट है। ये J M C without background possible, ये आपको इसको विदाउट बैकग्राउंड चूज़ कर सकते हैं, ये कॉन्सेप्शनल स्टडी, ठीक है। और उसके बाद ओवरलैपिंग विद एसे, जी ये एसे के ऊपर भी ओवरलैप करता है, एसे आपका जबकि कंपलसरी सब्जेक्ट है। और जो इसकी एवरेज स्कोरिंग मार्क्स चल रही है वो सिक्सटी से सिक्सटी फाइव के दरमियान चल रही है। उसके बाद टाइम रिक्वायर, टाइम रिक्वायर इसके लिए दस से बारह दिन आपका ईजिली हो जाएगा, ठीक है।
दस से बारह दिन के दरमियान आपका ये सब्जेक्ट इजीली प्रिपेयर हो जाएगा। जी geography, geography without background possible, ठीक है, इसका आप बैकग्राउंड के बिना इस सब्जेक्ट को चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। बैकग्राउंड के बिना आप इस सब्जेक्ट को इजीली चूज़ कर सकते हैं। और ये थोड़ा सा कॉन्सेप्शनल भी है और बुकिश भी है, मतलब कॉन्सेप्शनल फिफ्टी परसेंट जो कॉन्सेप्शनल है और फिफ्टी परसेंट ही ये बुकिश है। Overlapping with general science ten percent, ये जो जनरल साइंस आपका सब्जेक्ट है, मेरे ख्याल में कंपलसरी सब्जेक्ट है, उसके ऊपर ये टेन परसेंट ओवरलैपिंग करती है। उसके बाद लॉन्ग सब्जेक्ट है ये, मतलब इसका जो सिलेबस लेंथ ही होगा, ठीक है। उसके बाद जो स्कोरिंग एवरेज है इसकी वो सिक्सटी फाइव से सेवेंटी के दरमियान आपकी स्कोरिंग है, ठीक है, मतलब ये आपका average scoring marks है। Time require with I R nine से टेन डे एंड विदाउट eighteen से एटीन से ट्वेंटी एट। जी I R के साथ अगर आपने इसको चूज़ किया है तो आपके नौ से दस दिन में ये सब्जेक्ट प्रिपेयर हो जाएगा। अगर विदाउट I R का आपने सब्जेक्ट को प्रिपेयर करना है तो अठारह से बीस दिन लगेंगे। ये सोशियोलॉजी ये चार सब्जेक्ट है जी आपका विदाउट बैकग्राउंड पॉसिबल, इसको भी आप विदाउट बैकग्राउंड पॉसिबल, ठीक है, चूज़ कर सकते हैं। कॉन्सेप्शनल स्टडी है इस सब्जेक्ट में आपकी, और ये ओवरलैपिंग विद एसे, ठीक है, और ये आपका ओवरलैपिंग विद एसे करता है। और उसके बाद ये भी average scoring marks है सिक्सटी फाइव से सेवेंटी पर के दरमियान आपको मार्क्स देता है। टाइम रिक्वायर नाइन से टेन दिन के दरमियान जो आपका सब्जेक्ट इजीली प्रिपेयर हो जाएगा। तो ओके, यही आज का हमारा लेक्चर है, ठीक है। Average scoring subject के बारे में डिस्कस किया आपने, और ठीक है, तो इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट लेक्चर लेक्चर में मिलते हैं low scoring subject के बारे में, उसमें बताऊंगा नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।